Hello everyone, again most welcome all of you in BiologyTOPTECH channel. I hope आप सभी लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो एवरीवन टुडे हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे जो है electronic computer science and D pharma admission 2024 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिटेल्स के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इलेक्ट्रॉनिक और जो है कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट का और जो अनदर ब्रांच के इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं उन सभी का एडमिशन जो है चल रहा है। एडमिशन जो है उन सभी का चल रहा है, लेकिन डी फार्मा का अभी ना अभी ना काउंसलिंग हुआ है और ना ही एडमिशन हो रहा है। तो इन्हीं सबके इन्हीं सबसे रिलेटेड हम एक जो है एक डिटेल्स के बारे में बात करें, जैसा कि इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस है, इनका एडमिशन जो है कॉलेज में जब स्टार्ट होगा तो उस टाइम इनको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने हैं और जो डी फार्मा के स्टूडेंट हैं उनको भी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट जो है एडमिशन के टाइम कॉलेज में ले जाने हैं। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे जो है government and private polytechnic college में जो है एडमिशन के लिए कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जो जाना है, तो इसी के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमने जो सैम्पल पेपर लिया है किसका 2022 का लिया, सेम है जो मतलब जो जो डॉक्यूमेंट 2022 में एडमिशन के टाइम लग रहा है, 2023 में लगा था, हमारे पास 2023 का भी है, 2022 का भी है और 2024 का भी है, वही डॉक्यूमेंट आप सभी का जो एडमिशन के लिए लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है प्रवेश हेतु सूचना। तो यहाँ पे प्रथम द्वितीय वर्ष लेटरल एंट्री में प्रवेश लेने वाले छात्रों को, मतलब कि आप अगर फर्स्ट ईयर में हैं या सेकेंड ईयर में अगर लेटरल एंट्री से आपने फॉर्म फिल किया तो आप सेकेंड ईयर में एडमिशन ले रहे हैं, तो आप लोग का जो मतलब, मतलब सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर में एडमिशन के लिए जो डॉक्यूमेंट लगेगा अलग अलग कोर्सेज में एडमिशन के लिए, वह जो है यहाँ पे उन, उन्हीं डॉक्यूमेंट का जो यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा गया कि जो डॉक्यूमेंट यहाँ पे जो नीचे सारे डॉक्यूमेंट बताए गए, यानी कि क्या है दो दो फोटो कॉपी, मतलब कम से कम आप जो है सभी डॉक्यूमेंट का तीन फोटो कॉपी करेंगे। जैसे कि आप मान लेते हैं आपका ये एडमिट कार्ड है, क्या है आपका एडमिट कार्ड है, तो आप लोग जो है तीन फोटो कॉपी करेंगे, जिसमें से एक डॉक्यू दो डॉक्यूमेंट कॉलेज में लग जाएगा और एक डॉक्यूमेंट आपके पास ऑलरेडी सेफ जो है पड़ा रहेगा कभी और फ्यूचर में काम लगने के लिए। तो यहाँ पे इन्हीं डॉक्यूमेंट का यहाँ पे जो ब्यौरा दिया गया, इसी के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। तो फर्स्ट क्या दिया है, प्रवेश फॉर्म। हम इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं तब आप लोग देखिएगा। फर्स्ट is a प्रवेश फॉर्म, मतलब आपका एडमिशन फॉर्म जो वहाँ पे आपको कॉलेज में दिया जाएगा, एंटी रैगिंग अंडरटेकिंग छात्र और पेरेंट के द्वारा या भी कॉलेज में आपको दिया जाएगा भरने के लिए, आप भरिएगा। सीट अलॉटमेंट लेटर यहाँ पे लिखा गया है पेरेंट के द्वारा, मतलब कि यहाँ पे जो आपको फादर्स का साइन करना होगा आप भी कर सकते हैं, कोई नहीं, बस आपको पता हो कि आपके पेरेंट साइन कैसे करते हैं। सीट अलॉटमेंट लेटर आपको जो है ले जाना होगा। एंड जो यहाँ पे क्या दिया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर, तो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन लेटर आपको जो मिलेगा वो, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाने के बाद एक provisional seat allotment letter download होता है, उसको भी आपको ले जाना है। तो वही यहाँ पे लिखा क्या, वही जो लिखा गया है प्रोविजनल एडमिशन लेटर या प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर, यही जो रहेगा आपको इसको भी लेके जाना है। अगर यहाँ पे पांचवा डॉक्यूमेंट दिया गया है रैंक कार्ड, जो आपका रैंक कार्ड था, और छठवां दिया गया है प्रवेश पत्र, आपका एडमिट कार्ड। सातवां दिया गया है काउंसलिंग रसीद फीस दो सौ पचास रुपये की, जो आप काउंसलिंग कराएँगे उसकी जो रसीद, उस फीस की जो रसीद होगी उसको आपको ले जाना है।
Then यहाँ पे दिया गया है आप लोग का क्या, हाई स्कूल का मार्कशीट आपको ले जाना है और हाई स्कूल का हाई स्कूल की मार्कशीट हो गया और जो हाई स्कूल का प्रमाण पत्र, मतलब कि ये जो एक ही चीज़ है। एंड इंटर की मार्कशीट अगर इंटर आपके पास आउट है तो आपको इंटर ले जाना है और हाई स्कूल अगर आप सी एस या इंजीनियरिंग ब्रांच में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको हाई स्कूल का मार्कशीट ले जाना है अगर आप टेंथ के बाद एडमिशन ले रहे हैं तो। और अगर आप ग्रेजुएशन या डिप्लोमा और कोई अन्य कोर्स किए हैं तो आप लोग उसकी भी मार्कशीट लेके जाइएगा। और साथ ही साथ अभी आपको और क्या ले जाना है हम आपको वो भी बताएंगे। Then यहाँ पे दिया गया जाति प्रमाण पत्र, मतलब कि आपको जो यहाँ पे caste certificate, income certificate and जो है डोमिकल सर्टिफिकेट, मतलब आय जाति निवास तीनों आपको जो है लेके जाना है। और इन सभी का कितना फोटो कॉपी होना चाहिए, तीन तीन फोटो कॉपी होना चाहिए। Then यहाँ पे दिया है बाहरी छात्रों, अगर आप out of state, out of UP state के बाहर के हैं अगर आप, तो आप अपने स्टेट के जो है मतलब जो आप जो है उसका जो है एक क्या लेके जाएंगे, निवास प्रमाण पत्र लेके जाएंगे। अगर आप जो है मान लीजिए आप जो है बिहार से बिलोंग कर रहे हैं और आपने यूपी पॉलिटेक्निक का फॉर्म भरा था तो आपको जो है बिहार का जो निवास प्रमाण पत्र होगा आपको उसको लेके जाना है। Then आपको आय प्रमाण पत्र ले जाना है। ऊपर का लाभ प्राप्त हेतु दिव्यांग, अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड स्टूडेंट हैं, जैसे कि आपके बॉडी में कोई डिसेबिलिटी है, फ्रीडम फाइटर हैं, या फिर आप कुछ और मेंटल डिसेबिलिटी वगैरह जो कुछ भी आपको उसको जो है उसका जो है सर्टिफिकेट लेके जाना है। आपको जो फ़ोटो की दो प्रति, मतलब कम से कम आप जो है पाँच फ़ोटो लेके जाइएगा एडमिशन के टाइम, कितना फाइव फ़ोटोज़ लेके जाइएगा। Then यहाँ पे आपको क्या ले जाना है, टीसी ले जाना है। TC, character certificate and medical certificate, ये तीनों क्या होना चाहिए, ओरिजिनल। किस किस फॉर्म का होना चाहिए, ओरिजिनल। जो आपका ओरिजिनल होगा उसका फ़ोटो कॉपी नहीं चलेगा, आपको ओरिजिनल ही लेके जाना होगा। तो टीसी आपको कॉलेज से मिला होगा और करेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको कॉलेज से मिला होगा। और रही बात तो अभी आप लोग के पास टाइम है कि डी फार्मा का एडमिशन नहीं हो रहा है और सी एस और इलेक्ट्रॉनिक का एडमिशन भी, भी चालू नहीं हुआ, सिर्फ क्या हो रहा है इन सभी का काउंसलिंग होके जो है इनको सीट मिल, मिल जा रहा है। अभी कॉलेज में एडमिशन नहीं हो रहे हैं क्योंकि कॉलेज में अभी जो एग्जाम्स और जो प्रैक्टिकल एग्जाम्स हैं ये सभी ख़त्म नहीं हुए, इस वजह से भी जो है एडमिशन कॉलेज वाले नहीं ले रहे हैं। तो अभी आपके पास टाइम क्या है, आपको अगर आपको पता है आपका रैंक, आप अपना रैंक कमेंट कमेंट बॉक्स में बताइएगा रैंक और नंबर और कैटेगरी, तो हम आपको बता देंगे कि आपको कॉलेज मिलेगा कि नहीं और आपने किस ग्रुप ग्रुप से फॉर्म डाला था, ई वन ई टू किस ग्रुप से डाला था, आप ये भी कमेंट कीजिएगा, हम आपको बता देंगे कि आपको कॉलेज गवर्नमेंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि आपको एडेड कॉलेज मिलेगा कि प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। तो आपका जो मेडिकल सर्टिफिकेट होगा वह सभी स्टूडेंट का लगेगा। तो आप जो अभी आपके पास टाइम है, आप जाके जो है अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। जो वहाँ पे जाएंगे तो मेडिकल सर्टिफिकेट आपका बन जाएगा। और मेडिकल सर्टिफिकेट में क्या होगा, फाइव डॉक्टर्स के साइन होंगे, जिसमें क्या होगा, ई एन टी आएंगे, E N T doctor, surgeon आएंगे, फिजिशियन आएंगे और जो है पेडियाट्रिशियन आएंगे, बाकी और जो है एक डॉक्टर और पांच डॉक्टर रहेंगे जो कि जिनका साइन रहेगा उस पर मेंशन रहेगा। तो आप लोग अभी जाके मेडिकल सर्टिफिकेट अपने डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में बनवा सकते हैं। Then आपको क्या होगा, फाइल, फाइल यहाँ पे क्या लिखा गया है, फाइल। तो इतने सभी डॉक्यूमेंट आपको क्या हुआ एडमिशन के लिए लेके जाना है। तो फाइल पर क्या लिखना है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो इससे पहले हम आपको दिखा देना चाहते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो डॉक्यूमेंट लग रहा है वही सेम डॉक्यूमेंट किस में लग रहा है, एडमिशन। वही सेम डॉक्यूमेंट जो है अलग अलग कोर्सेज में जो है एडमिशन के टाइम पॉलिटेक्निक कॉलेज में लग रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है वही सभी डॉक्यूमेंट देख सकते हैं।
यहाँ पे देख सकते seat allotment letter, rank card, admit card, counselling fees रसीद, high school marksheet, high school का प्रमाण पत्र, इंटर की मार्कशीट हो गया, एंड जो जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, जो हमने ऊपर आप सभी को बताया ये सभी आपका लग रहा है। और साथ ही साथ आपको बता मतलब बताना भूल जा रहे थे कि आप अगर मान लीजिए आपने ट्वेल्थ को मतलब आपने बारह पास किया है दो हज़ार बाईस में और आपने 2023 में आपने एडमिशन नहीं लिया था डी फार्मा में, अब 2024 में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको 2022 और 2024 के बीच जो एक साल का गैप है 2023 का, इसका क्या बनवाना होगा, गैप सर्टिफिकेट। ये कहाँ बनेगा, ये जो आपका कचहरी, जैसे कि वकील के पास जाएंगे तो वकील के पास आपका गैप सर्टिफिकेट बन जाएगा। और साथ ही साथ बात रही, और आपका जब डी फार्मा के गवर्नमेंट कॉलेज में या प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा तो आप लोग का क्या होगा, पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस, पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस के लिए आपका एक, एक सर्टिफिकेट और बनेगा, हलफनामा बनेगा। जो यह भी मतलब जो आपका अटेंडेंस के लिए सर्टिफिकेट बनेगा और आपका गैप सर्टिफिकेट बनेगा, ये दोनों किसके पास बनेगा, लायर जो वकील होंगे उनके पास आप जाएंगे कचहरी वगैरह में, कोर्ट वगैरह में, वहाँ पे आपका जो वकील होगा वह वकील को आप पैसे देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ रुपये लगता है, इससे ज़्यादा आप लोग पैसे मत दीजिएगा, दोनों चीज़ का डेढ़ डेढ़ सौ रुपये लगेंगे, तो इससे ज़्यादा आप पैसे मत दीजिएगा। डेढ़ सौ रुपये में आपका दोनों मतलब डेढ़ सौ रुपये में आपका जो है गैप सर्टिफिकेट एंड डेढ़ सौ रुपये में आपका जो है अटेंडेंस सर्टिफिकेट बन जाता है। और कहीं कहीं पे जो सत्तर सत्तर रुपये में ही बन जाता है, तो इससे ज़्यादा आप लोग वकील को पैसा मत दीजिएगा, नहीं तो आपको चूतिया बनाने की कोशिश करेंगे। और जो हमने आपको बताया कि फ़ोटो की दो प्रति, मतलब कि इन सभी डॉक्यूमेंट का जो है दो कॉपी लिखा, लेकिन आप तीन तीन फोटो कॉपी करा के ले जाइएगा। जौनपुर में अगर कोई एडमिशन ले रहा है तो कम से कम तीन या चार फोटो कॉपी ले जाए, क्योंकि वहाँ पे फोटो कॉपी की बहुत ही प्रॉब्लम होती है अगर लाइट नहीं रहता है तो। एंड बाकी हमने आप सभी को बता दिया, तो यहाँ पे देख सकते हैं वही डॉक्यूमेंट यहाँ पे भी लगा, मतलब जो है लग रहा है, जो कि ऊपर मैंने अभी आपको बताया है। Then यहाँ पे आप सबको फाइल, एक फाइल ख़रीदना है, कैसे ब्राउन फाइल जो मिलता है लिखा रहता है ना, जैसे कि देख सकते होंगे जो है गोयल, गोयल, गोयल का फाइल हो गया, या फिर जैसे सन का फाइल हो गया, ऐसे सब सन गोल्ड वगैरह का फाइल आता है। यहाँ पे नेम, क्लास, एड्रेस वगैरह से लिखा रहता है, यहाँ पे उनका डिज़ाइन बना रहता है फाइल का। तो ऐसे आपको फाइल लेना है जो मिलता है दस रुपये का, उसमें जो है आपको फाइल के ऊपर क्या लिखना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है फाइल के ऊपर क्या लिखें। तो यहाँ पे फाइल के ऊपर जो है आपको जो जिन भी स्टूडेंट एडमिशन, जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेंगे उनको फाइल के ऊपर नहीं लिखना है। जैसे फाइल का मेन पेज है, जब हम इसको पलटेंगे तो कैसे हो जाएगा, ऐसे कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर दिखेगा। तो यहाँ पे आपको फोटो चिपका देना है, यहाँ पे नेम, एड्रेस, एनरोलमेंट नंबर और ब्रांच एंड मोबाइल नंबर आपको जो यहाँ पे कास्ट यहाँ पे आपको लिख देना और यहाँ पे आपको फोटो चिपका देना। बाकी इस वाले सेक्शन में आपको क्या है, अपने सभी डॉक्यूमेंट सीरियल वाइज लगा देना है। जैसे हमने अभी आपको ऊपर बताया है डॉक्यूमेंट जो है, जैसे जैसे हमने नंबर वाइज डॉक्यूमेंट पढ़ते गए वैसे वैसे आपको उसी के नंबर वाइज आपको उसी सीक्वेंस में डॉक्यूमेंट यहाँ पे जो है लगा देना है और उसे जो नत्थी कर देना है, मतलब जो वहाँ पे जो उसमें धागा रहेगा। और यहाँ पे आपको अपना फ़ोटो चिपका के यहाँ पे आपको अपना सारा डिटेल्स जो है मेंशन कर देना है। तो फाइल के ऊपर जो यहाँ पे लिखा गया तो आपको जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेंगे उनको ऊपर नहीं लिखना, उनके फाइल के जो अंदर वाला पेज है जो हमने आपको बताया इस वाले पेज पे आपको यहाँ पे लिखना और यहाँ पे फ़ोटो चिपका देना, इधर सारा डॉक्यूमेंट आपको जो है चस्पा कर मतलब चस्पा नहीं मतलब यहाँ पे आपको सेट करके लगा देना है। तो सबसे पहले आपको रोल नंबर लिखना होगा, फिर अपना नाम लिखना है। रोल नंबर का मतलब आपका एप्लीकेशन नंबर जो है जी कप का, वही आपका रोल नंबर रहेगा। जो कुछ जो कुछ भी होगा चौबीस चौबीस जीरो सौ ऐसे कुछ करके होगा, आपको वही रोल नंबर है। नाम लिखना है, पिता का नाम लिखना है, जन्मतिथि लिखना है, then उसके बाद कास्ट लिखना है और उपजाति अगर नहीं पता है तो मत लिखिएगा, कोई ज़रूरी नहीं हो, आप जाति लिख देते हैं वही बहुत रहता है। आपको ग्रुप लिख देना कि आप किस ग्रुप से थे, ई वन ई टू किस ग्रुप से, मोबाइल नंबर लिख देना और आपका रैंक कितना था, रैंक भी लिख देना आप लोग, यही सभी आपको लिखना है। अब बात आ रही है कि डी फार्मा का काउंसलिंग कब होगा, एडमिशन कब होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ईसी मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक वाले और जो है computer science, computer science student और इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट, इन सभी का एडमिशन जो है गवर्नमेंट कॉलेज में जो है, जौनपुर वाले कॉलेज में जो है पाँच अगस्त से हो सकता हो स्टार्ट हो जाए या फिर एक या दो अगस्त से स्टार्ट होने के चांसेस है। जहाँ तक हमको पता है कि पाँच अगस्त से हो सकता है एडमिशन स्टार्ट हो जाए। बात रही डी फार्मा वालों की, तो डी फार्मा वाले की काउंसलिंग जो हो सकता है अगस्त एक हो सकता हो एक अगस्त या पाँच अगस्त या फिर हमें जहाँ तक पता है कि पंद्रह अगस्त के बाद ही आप लोग का काउंसलिंग जो है स्टार्ट होगा। पंद्रह अगस्त से पहले आपका काउंसलिंग स्टार्ट होने के चांसेस नहीं है। हो सकता है पंद्रह अगस्त के बाद या फिर दस अगस्त से आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो सभी स्टूडेंट अपने रैंक और ग्रुप और जो आप किस कैटेगरी से हैं इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। डी फार्मा वाले मेनली जो है डी फार्मा वाले कमेंट करके बताएंगे, जिससे हम इनको बता सकें कि आपका रैंक अगर इतना है तो आप एडमिशन आपको गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाएगा और आप लोग चिंता मत कीजिए, आपका काउंसलिंग भी होगा, आपका एडमिशन भी होगा, हम आपके साथ हमेशा बने रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऑल ऑफ you dear student, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक और एक सब्सक्राइब और एक कमेंट प्यारा सा ज़रूर देके जाएँ, जिससे हम आपके लिए एक न्यू वीडियो मोटिवेट होकर बना।